और उत्तर प्रदेश में होने वाले निकाय चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग की अधिसूचना जारी होने के बाद आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। उधर प्रशासन ने भी सख्त रुख अख्तियार कर लिया है। वहीं वजह है कि रविवार रात से ही नगर निगम की कई टीमों ने होर्डिंग्स, बैनर और पोस्टर हटाने का काम शुरू कर दिया है। इसी क्रम में एसपी दफ्तर के सामने लगे तमाम होर्डिंग्स और बैनर्स हटा दिए गए हैं। देखिए रिपोर्ट।
निकाय चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने अधिसूचना जारी कर दी है और इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है। मैं इस वक्त सपा कार्यालय के सामने खड़ा हूँ। आप देख सकते हैं जो सपा कार्यालय के सामने तमाम जो है उसके सामने बैनर, पोस्टर और होर्डिंग्स लगे होते थे, लेकिन तस्वीरों में साफ तौर पे आप देख सकते हैं कि इस समय कोई भी बैनर, पोस्टर, होर्डिंग मौजूद नहीं है। इसकी वजह सिर्फ है कि आचार संहिता लागू होने के बाद नगर निगम की कई टीमें लगातार इस पे काम कर रही हैं। प्रशासन सख्त हो गया है और जो लखनऊ में किसी भी प्रकार का इस तरीके की प्रचार सामग्री, बैनर, पोस्टर, होर्डिंग्स दिखाई न दे, इसे लेकर कल से ही प्रशासन ने कवायद शुरू कर दी है। मैं आपको बता दूं, निकाय चुनाव चार और ग्यारह मई को मतदान होगा और तेरह मई को मतगणना होनी है। इसको लेकर प्रशासन अभी से पूरी तरह सख्त है, चूंकि आदर्श आचार संहिता लागू हो गई है और इसके साथ ही प्रशासन अपनी पूरी तैयारियों में जुट गया है। कैमरामैन राहुल के साथ सत्यप्रकाश सिंह, लखनऊ से Bharat Express.
और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता सत्यप्रकाश सिंह लखनऊ से हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। सत्यप्रकाश, जिस तरह से अब तारीखों का ऐलान हो चुका है, तेरह मई को नतीजे आ जाएंगे, वोटिंग की डेट्स डिक्लेयर हो चुकी हैं, किस दिन उम्मीदवारों का जो सिंबल है वो जारी किया जाएगा? और ये भी बताइए कि दो चरणों में ये चुनाव होने हैं, पहले चरण में किन जिलों के लिए वोटिंग की जाएगी और दूसरे चरण में क्या होगा?
जी, मैं बताऊं, कल अधिसूचना जारी होने के बाद आचार संहिता लागू हो गई है। मैं प्रथम चरण में कुल जो सैंतीस जिले हैं उनमें चुनाव होंगे और दूसरे चरण में अड़तीस जिलों में चुनाव होंगे। तो इस तरीके से चार और ग्यारह मई को ये जो है मतदान होगा और तेरह मई को मतगणना होगी। इसके अलावा जो आज सीएम yogi adityanath ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है, इसमें भी काफ़ी अहम फैसले लिए जा सकते हैं। bjp और तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो ले निकाय चुनाव को लेकर काफ़ी जो है वो बिल्कुल मूड में है कि किस तरीके से अपनी तैयारियों को अंजाम दिया जाए।
हम्म।
इसी को लेकर कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है, जिसमें प्रदेश के तमाम पदाधिकारी और जो जिम्मेदार लोग हैं उन्हें बुलाया गया है। तमाम जिम्मेदारियां bjp सौंप सकती है। काफ़ी अहम बैठक माना जा रहा है, कैबिनेट की बैठक है ये। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो अधिसूचना जारी हुई है उसके मुताबिक चार और ग्यारह को जो चुनाव है इसके जो मत जो मतदाता हैं उनकी संख्या करीब चार करोड़ बत्तीस लाख के करीब है और इसमें महिला और पुरुष मिला के करीब चार करोड़ से अधिक मतदाता हैं।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ा चुनाव माना जाता है और इसको मद्देनजर रखते हुए प्रशासन ने भी काफ़ी सख्ती बरतनी शुरू की। कल अधिसूचना जारी होने के साथ ही जो आदर्श आचार संहिता लागू हो गई और बैनर पोस्टर हटाने का काम कल रात से ही शुरू कर दिया गया।
जी बिल्कुल, क्योंकि देखिए उत्तर प्रदेश एक अहम राज्य, तस्वीरें बेहद साफ हो जाती हैं जब भी कोई चुनाव उत्तर प्रदेश में होता है और जिस तरह से सियासत एकदम से गर्मा गई थी, ओबीसी आरक्षण का मुद्दा भी उठा था, बहुत बहुत अहम ये चुनाव हो जाते हैं और आज की बैठक भी कई मुद्दों को उजागर कर सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी और बातचीत के लिए।